हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel the secret of investing में। दोस्तों यहाँ पे आपको मार्केट में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है, तो सारे रिटेल इन्वेस्टर थोड़े से बाइंग मोड में आ जाते हैं, वो फाइंड आउट करने लगते हैं कुछ अच्छे स्टॉक जिनमें उनको बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रही हो। यहाँ पे दोस्तों हम लोग डिस्कस करने वाले हैं तीन ऐसे ही स्टॉक जिनमें आप लोगों को ज़रूर खरीदारी करनी चाहिए। यहाँ पे अगर आप लोगों के पास इन तीनों स्टॉक में से कोई एक सिंगल स्टॉक है तो ज़रूर मुझको कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर आप लोगों में से किसी के तीनों के तीनों स्टॉक में से कोई भी स्टॉक नहीं है तो दोस्तों आप लोगों को ज़रूर खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि इन तीनों स्टॉक में आप लोगों को बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंपनी भरोसेमंद है, लगातार बहुत तेज़ी से ग्रोथ दिखा रही है और आप लोगों को ज़रूर अच्छा खासा पैसा बना के दिखा सकती हैं। तो चलते वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं जरूर कहना चाहूँगा, चैनल पहली बार होंगे तो चैनल को SBIRE कर सकते हैं, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि इस टाइम सबसे ज़्यादा जो दो पॉपुलर सेक्टर देखने को मिल रहे हैं वो है एक केमिकल सेक्टर, दूसरा है आईटी सेक्टर। तो दो स्टॉक तो इसके हो गए और तीसरा स्टॉक दोस्तों एनबीएफसी का है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग समझ चुके होंगे कि यहाँ पे किन तीन स्टॉक्स के बारे में बातचीत हो रही है, लेकिन अगर नहीं समझे हैं तो दोस्तों जरूर इस वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले स्टॉक की बात करें तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक का नाम है Tata Elxsi, one of the best IT sector का आपको ये कंपनी देखने को मिलती है। अब दोस्तों हम लोगों के दिमाग में जब आईटी कंपनी कोई बात आती है तो दोस्तों हम लोगों के दिमाग में आता है कि ऐप कोई मैन्युफैक्चरिंग करने वाली कंपनी होगी या इसका कोई ऐप होगा जिससे ये पैसा कमाती होगी, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता है। कंपनियां बहुत तरीके से पैसा कमाती हैं। आप लोगों ने देखा होगा नेटवर्क को सेटअप करना, जो भी हम लोग कम्युनिकेशन करते हैं उसको, नेटवर्क को सिक्योर करना, जो भी हम लोग बात करते हैं, मैसेज वगैरह करते हैं, उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड कराती हैं। जो भी हम लोग डाटा यूज़ करते हैं, चाहे वो जीमेल में होता हो या व्हाट्सएप वगैरह, इंस्टा वगैरह, इन सब में भी डाटा डेली हम लोग अपलोड करते हैं, यूट्यूब पर अपलोड करते हैं, तो ये सबको डाटा भी मैनेज करती है, डाटा को सिक्योर करती हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग, जो इंटरनेट से बात करते हैं हम लोग थ्रू व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टा, इन सब में कॉलिंग आ गई है, तो ये क्लाउड कंप्यूटिंग इनमें भी कामकाज करती हुई नजर आती हैं। सॉफ्टवेयर को न्यू न्यू अपडेट देती हैं, नए नए जो फीचर्स ऐड करने होते हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। साथ ही साथ मेंटेनेंस प्रोवाइड कराती हैं, नए नए सेक्टर में इनोवेशन चीज़ें लाती हैं। तो मतलब कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसके चलते आईटी सेक्टर हमेशा ही आपको हाई ग्रोथ देखने को मिलेगा और ये कंपनी आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से ग्रो करती हुई नजर आ सकती है। क्योंकि अगर हम लोग वाई टी डी रिटर्न की बात करें तो 211% की रिटर्न ऑलरेडी आप लोग देख रहे हैं। छः हज़ार सात सौ तीस रुपये का स्टॉक था जिसने हाई लगाया था, वहाँ से 5800 के लेवल पे स्टॉक ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम लोग एक साल की बात करें तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं एक साल में दो सौ छाछठ परसेंट रिटर्न, लगभग पैसे को तीन गुना इस स्टॉक ने कर दिया है। अगर हम लोग बात करें पाँच साल के रिटर्न की तो सेवन एट्टी सिक्स परसेंट रिटर्न, मतलब पाँच साल के अंदर ही पैसे को नौ गुना कर दिया। और अगर हम लोग मैक्स रिटर्न देखें तो कंपनी बहुत पुरानी है, आजकल की कंपनी नहीं है। 1999 में लिस्ट हुई थी ये कंपनी पैंतीस रुपये के प्राइस पे, और वहाँ से देख सकते हैं छः हज़ार तीन सौ 730 का हाई भी लगा चुकी है। सोलह हज़ार पाँच सौ पैंतालीस रुपये का हाई यहाँ पे लगता हुआ हम लोगों को नजर आ रहा है, परसेंट के RETURN गेन होते हुए नजर आ रहे हैं। छत्तीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, तो बहुत बड़ा मार्केट कैप है। आप लोगों को पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है कि बहुत छोटी कंपनी में हम लोग निवेश कर रहे हैं या फिर बहुत छोटी हम लोग कंपनी में आप लोगों का पैसा लगा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी के फंडामेंटल बहुत ही शानदार आपको देखने को मिलेंगे। देख सकते हैं प्रॉफिट ग्रोथ 28% के सीएजीआर से बढ़ रही है, 19% के सीएजीआर से बढ़ रही है। ट्रेडिंग ट्वेल्व मंथ में कंपनी ने 50% का मुनाफा कमाया है। स्टॉक का सीएजीआर देख लीजिए, इक्यावन परसेंट के सीएजीआर से पिछले 10 सालों से लगातार RETURN दे रही है। पिछले सत्तावन परसेंट के RETURN दे रही है पिछले पाँच सालों से। और RETURN ऑन इक्विटी भी कंपनी की बहुत ही औसम देखने को मिल जाती है। और बैलेंस शीट एक नंबर की बैलेंस शीट है। 101 करोड़ का कंपनी के ऊपर केवल डेप्थ है और 1200 करोड़ के आसपास रिजर्व है। तो कंपनी कभी भी जाए तो डेप्थ फ्री हो सकती है। ऑलरेडी आप लोग देख सकते हैं काफ़ी साल ये कंपनी डेप्थ फ्री है, एक भी कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं था। तो कंपनी आने वाले टाइम में बहुत अच्छी ग्रोथ है यहाँ पे, तो आप लोगों के पास जरूर इस स्टॉक में पैसा लगा होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, दूसरे स्टॉक की बात करते हैं दोस्तों। दूसरा स्टॉक आपको देखने को मिलेगा बजाज फाइनेंस। सबसे बेहतरीन एनबीएफसी कंपनी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। और जिस भी इस शेयर होल्डर ने इस कंपनी के ऊपर पैसा लगाया है तो दोस्तों उसको पता होगा कितना क्वालिटी स्टॉक है। निफ्टी फिफ्टी का एक चमकता सितारा आपको देखने को मिलेगा, लगातार बहुत तेज़ी से RETURN बनाता है। जब मार्केट में पैनिक होता है तो दोस्तों यही स्टॉक आपको बहुत तेज़ी से गिरता हुआ नजर आता है। देख सकते हैं आज के दिन पाँच परसेंट के आसपास की यहाँ पे गिरावट आपको देखने को मिल रही है और अपने ऑल टाइम हाई से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। आठ हज़ार का स्टॉक छः हज़ार आठ सौ में लेवल में मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे institutional investor, retail investor suggest करेंगे कि स्टॉक को तब लेना जब छः हज़ार आ जाए, तब लेना जब छः हज़ार पाँच सौ में आ जाए। लेकिन दोस्तों आप लोगों को पता है कि ये स्टॉक ज़्यादा दिनों तक गिरते नहीं है। आपको थोड़े ही दिनों में ये स्टॉक वापस से फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास ट्रेड होता हुआ नजर आएगा और आपको काफ़ी अच्छे खासे RETURN भी ये स्टॉक दिखा देगा। कंपनी ने लगातार अच्छा ही परफॉर्मेंस हम लोगों को करके दिखाया है। एक साल के RETURN की बात करें तो चालीस परसेंट के RETURN आपको देखने को मिलेंगे। पाँच साल के RETURN की बात करें तो दोस्तों सिक्स सिक्सटी एट परसेंट के RETURN, मतलब कि पैसे को आठ गुना कर दिया है इस स्टॉक ने। चार लाख करोड़ की कंपनी अगर इस तरीके के मैसिव RETURN हम लोगों को प्रोवाइड करा के दिखाती है तो दोस्तों हम लोगों को मिड कैप या फिर स्मॉल कैप कंपनियों में लेने की या इन्वेस्टमेंट करने की ज़्यादा कुछ नीड नहीं है। तो ज़बरदस्ती आप लोगों को यहाँ पे इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट जरूर करेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये थोड़ा सा रिवॉर्ड कम करेगा। लेकिन दोस्तों आप लोगों को ये चीज़ भी समझनी चाहिए कि मार्केट में हमेशा ही रिवॉर्ड के बेसिस पे invest-, investment नहीं बल्कि रिस्क के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। इस कंपनी में आपको लगभग जीरो रिस्क देखने को मिलता है, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल इतना बेहतरीन है कि कभी भी आने वाले टाइम में ये कंपनी आपको लॉस मेकिंग नहीं देखने को मिलेगी। कंपनी फाइनेंस सेक्टर से जुड़ी हुई है, बहुत पैसा आने की उम्मीद है इस कंपनी में, जिसके चलते इस कंपनी ने ऑलरेडी काफ़ी अच्छा खासा RETURN बना के दिखाया है।
1996 से देख सकते हैं एक लाख सत्रह हज़ार परसेंट की रिटर्न इस स्टॉक ने ऑलरेडी अपने इन्वेस्टर को डिलीवर करके दिखा दिए हैं। तो मतलब कि जिसने पहले पैसा लगाया उसका पैसा अभी तक बहुत अच्छा बन चुका है, जो अब लगाएगा पैसा वो भी आगे आगे पैसा बनाएगा। तो ज़रूर आप लोगों को इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करनी ही चाहिए। कंपनी के फंडामेंटल ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत बार देखे हैं, एक नंबर के फंडामेंटल हैं, देख सकते हैं अट्ठाईस परसेंट के सी से ग्रोथ हो रही कंपनी की। पिछले दस सालों से लगातार साठ परसेंट के सी से रिटर्न दे रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी की काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है और सेल्स ग्रोथ तीस परसेंट के सी से बढ़ रही है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपने तीसरे और आखिरी स्टॉक की, जो कि एक केमिकल सेक्टर का स्टॉक है, deepak nitrite. जी हाँ दोस्तों, हम लोगों ने इस स्टॉक के बारे में भी बहुत बार डिस्कशन किया है और मैं अक्सर इस वीडियो में या फिर आने वाले वीडियोस में इसको कवर करता रहूँगा, क्योंकि दोस्तों उसका एक रीज़न है, क्योंकि deepak nitrite आपको बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल स्टॉक देखता है, देखने को मिलता है। कंसिस्टेंट कंपाउंडर बन के दिखा रहा है। देख सकते हैं ये ग्राफ वन वे रैली इस स्टॉक ने बन के दिखाई है। पचास हज़ार परसेंट के रिटर्न इस स्टॉक ने 1995 से डिलीवर करके दिखा दिए हैं। देख सकते हैं चार रुपये का स्टॉक 1995 में हुआ करता था फोर पॉइंट वन फोर रुपीज़ के आसपास का, और अब 2100 पे पहुंच चुका है। अगर हम लोग बात करें वैल्यूएशन वाइज तो दोस्तों केमिकल सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा लोअर वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है, 27 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे है। वहीं पे अगर हम लोग दूसरे स्टॉक्स को देखेंगे तो दोस्तों आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हायर वैल्यूएशन पे स्टॉक्स ट्रेड होते हुए नजर आएंगे। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, अगर हम लोग पीयर कंपैरिजन करें दूसरे केमिकल स्टॉक का deepak nitrite से, तो पिडिलाइट का 84 पे पी है, एसआरएफ का 41 पे, आरती इंडस्ट्री का 52 के आसपास है, सोलर इंडस्ट्री का 72, क्लीन साइंसेस 113 और वहीं पे deepak nitrite आप लोग देख सकते हैं 27 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ट्रेड हो रहा है। तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा अच्छी वैल्यूएशन पे है और अपने ऊपर के लेवल से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। यहाँ देख सकते हैं तीन हज़ार बीस रुपये का हाई और अभी स्टॉक इक्कीस सौ में ट्रेड हो रहा है। काफ़ी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे आप लोग जरूर इसको ग्रैब करके चल सकते हैं। दोस्तों इन तीनों स्टॉक्स में से जरूर आप लोगों के पास एक स्टॉक होना ही चाहिए। अगर आप लोगों ने इन तीनों स्टॉक में पचास हज़ार रुपये लगा दिए तो दोस्तों आप लोग बहुत बड़ी वेल्थ बना सकते हैं, दस करोड़ की वेल्थ बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं दोस्तों, हम लोगों ने ऑलरेडी देखा कि इन कंपनियों ने लगातार साठ परसेंट के सी ए जी आर से पचास परसेंट के सी ए जी आर से रिटर्न डिलीवर करके दिखाए हैं। आने वाले टाइम में अगर ये कंपनी छत्तीस परसेंट के सी ए जी आर से भी रिटर्न देती हैं और पच्चीस साल अगर आप लोग ने इन्वेस्टमेंट करा इन स्टॉक्स में, तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं दस करोड़ की वेल्थ यहाँ पे बनती है। और ऐसा नहीं है कि आने वाले टाइम में ये कंपनियाँ ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमाएंगी। आप लोग देखते हैं कि टाइम जरूर ये ज़्यादा है, लेकिन दोस्तों आप लोग जब कोई लाइफ इंश्योरेंस वगैरह लेते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं, तो हमेशा आप लोग अपनी एज को कंसीडर करते हैं कि 65 या 70 तक आप लोग सर्वाइव करेंगे। तो दोस्तों इन्वेस्टमेंट में भी आप लोगों की चीज़ सोचनी चाहिए। अगर आप लोग ट्वेंटी टू थर्टी एज के आसपास हैं तो आप लोग आराम से पच्चीस साल तक किसी स्टॉक को पिक करके चल सकते हैं। आने वाले टाइम में अच्छी खासी वेल्थ बनेगी। कंपाउंडिंग का फ़र्क तभी आपको देखने को मिलेगा जितने ज़्यादा टाइम तक आप लोग उस स्टॉक को होल्ड करेंगे। तभी मेरा मोटो यही है कि आप लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट रखा करिए। दोस्तों ऑलरेडी हम लोग ने देखा है बहुत सारे ट्रेडर्स होते हैं, swing trader, positional trader, intraday trader, लेकिन कभी ना कभी वो लोग बहुत बड़ा लॉस करते हैं जिसके चलते वो मार्केट से एग्जिट हो जाते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को ज़्यादा कुछ रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। जब भी इन्वेस्टमेंट करें तो थोड़ा सा रिसर्च करके अच्छे स्टॉक को पिक करें और भूल जाइए उन स्टॉक्स को।
आने वाले टाइम में वो अपने आप बहुत अच्छी वेल्थ बनती हुई नजर आ सकती है। तो यहाँ पे इन तीनों स्टॉक्स में जरूर आप लोग चाहें तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने एनालिस्ट से राय एक बार जरूर ले लीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।